आज के वीडियो में हम mathura ke pede बनाना सीखने वाले हैं। ये डिटेल वीडियो रहेगा, इसमें हर एक स्टेप को मैंने बारीकी से समझाया है, इसीलिए वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। एंड तक देखिएगा ताकि आप रेसिपी को अच्छी तरह समझ पाएँ।
नमस्ते, मैं हूं वर्षा। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। चलिए फिर शुरू करते हैं।
बनाने के लिए दो लीटर फुल क्रीम दूध लेंगे। फुल क्रीम दूध यानी कि ऐसा दूध जिसमें से अब तक मलाई नहीं निकाली है। ये आधा आधा लीटर के दो पैकेट हैं। पेड़े बनाने के लिए हम चार पैकेट दूध यूज़ करने वाले हैं। आप किसी भी ब्रांड का फुल क्रीम मिल्क ले सकते हैं या डायरेक्टली तुरंत जो दूध निकाला जाता है वो भी ले सकते हैं। एक मोटे तले की कढ़ाई लें। कढ़ाई का तला मोटा होगा तो दूध चिपकेगा नहीं। गैस चालू कर दिया है। कढ़ाई में डालें दो चम्मच पानी। पानी डालने से ये होगा कि जब दूध इसमें डाला जाएगा तो वो पानी डालने के कारण चिपकेगा नहीं। अब एक एक करके दूध के चारों पैकेट डालें। आधा लीटर का एक पैकेट है, टोटल दो लीटर दूध यूज़ किया है। एक पैकेट, ये दूसरा पैकेट, ये तीसरा पैकेट, चौथा पैकेट दूध भी मैंने इसमें डाल दिया है। चम्मच से मिक्स कर लेंगे। अब गैस का फ्लेम हाई कर दीजिए ताकि दूध में उबाल आ जाए। दूध उबलने लगा है। जब दूध में इस तरह का उबाल आ जाए तो गैस का फ्लेम मीडियम पर कर दें। चम्मच से इसे मिक्स कर लेंगे। किनारे पर जो दूध चिपकने लगा है इसे चम्मच से स्क्रेप करते जाइए, निकालते जाइए। इस दूध को गाढ़ा करना है। ये प्रोसेस काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग है, काफ़ी टाइम लगता है दूध को गाढ़ा करने में। तो दो तरीके हैं। पहला तो ये कि आप गैस को मीडियम टू हाई रखिए और लगातार चम्मच चलाते रहिए, क्योंकि गैस तेज है तो रुक नहीं सकते, लगातार चम्मच चलाते रहना है, वरना दूध कढ़ाई के तले से चिपक जाएगा, नीचे से जलने लगेगा। लेकिन गैस हाई फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर है तो दूध को गाढ़ा करने में टाइम कम लगता है। आप एक घंटे में ही दूध को गाढ़ा कर लेंगे। और दूसरा तरीका ये है कि गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा कर दीजिए, क्योंकि गैस धीमा है तो दूध इतने जल्दी नहीं चिपकेगा। धीमी आंच पर दूध को उबलने दें। इसके साथ ही आप किचन के दूसरे काम करते रहिए। थोड़ी थोड़ी देर में बस ये ध्यान रखिए कि चम्मच से मिक्स करते रहना है। दूध भी गाढ़ा हो जाएगा और साथ में किचन के दूसरे काम भी हो जाएंगे। गैस धीमा है तो इस तरह करने से टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, दो से ढाई घंटे का समय लग सकता है। तो जो भी तरीका आपको पसंद है वो अपनाएं और दूध को रिड्यूस कर लें। जब तक दूध गाढ़ा होगा इस टाइम में बाकी के इंग्रेडिएंट्स तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर ली हैं दस से बारह इलायची। इस तरह बेलन चला दें तो छिलका और दाना अलग हो जाएगा।
इलायची क्रश हो चुकी है। अब हाथों से दाना और छिलका अलग कर लेंगे। इलायची का फ्लेवर मेन है तो मैंने इलायची थोड़ी ज़्यादा ही डाली है। छिलके को फेंकने की जगह आप इन्हें चाय पत्ती के डब्बे में डालिए तो चाय में इलायची का फ्लेवर आ जाएगा। अब वापस बेलन से दानों को पीस लेंगे। मैंने थोड़ा दरदरा सा पीसा है, फाइन पाउडर नहीं किया है। 100 ग्राम चीनी ली है, कप से ये आधा कप है। अगर ध्यान से देखा जाए तो आधा कप में एक चम्मच कम ही चीनी ली है और वजन में तो ये 100 ग्राम है। दूध काफ़ी रिड्यूस हो चुका है। दो लीटर दूध था, उबलने के बाद अब ये केवल एक लीटर बचा है। मिक्स करते हुए इसे गाढ़ा कर लेंगे। दूध जितना गाढ़ा होगा उतना ज़्यादा चांस रहेगा कि ये तले से चिपकेगा। ये देखिए, दूध अब इस स्टेज पर आ गया है कि इसमें दाने बनने लगे हैं। जब दूध इस स्टेज पर आ जाए तो अब आप इसे बिल्कुल नहीं छोड़ सकते। लगातार चम्मच चलाते हुए इसे गाढ़ा कर लेंगे। अभी ये हल्का सा ढीला है, इसमें थोड़ा दूध बाकी है, इसे भी कुक कर लेंगे। सारा दूध सूख चुका है, बस इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। गैस बंद कर दिया है। इसमें एक टेबलस्पून देसी घी मिला लेंगे। घी अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। mathura ke pede कलर में डार्क होते हैं, हल्के सुनहरे रंग के होते हैं। हमने जो मावा तैयार किया है वो तो सफ़ेद है। तो देखते जाइए, कुछ ट्रिक्स का यूज़ करने वाले हैं जिससे कि मावा में कलर आ जाएगा। थाली से ढककर इसे 20 मिनट के लिए रखिए। याद रहे कि गैस बंद कर चुके हैं और 20 मिनट तक इसे लगातार नहीं रखना है। 10 मिनट हो जाए तो थाली हटाकर मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई काफ़ी गर्म है, 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे तो मावा जल सकता है। तो जब 10 मिनट हो जाएं तो आप थाली को हटाकर मिक्स कर लीजिए, फिर वापस ढककर बचे हुए 10 मिनट के लिए रहने दीजिए। तो इस तरह से टोटल 20 मिनट के लिए ढककर रखना है। जब तक हम बूरा तैयार कर लेते हैं। बूरा को शक्कर का बूरा, खांड या तगार के नाम से भी जाना जाता है। या तो मार्केट से ले आइए, अगर घर में बनाना है तो किस तरह से बनाएंगे ये देख लेते हैं। पैन में डालें आधा कप यानी कि 100 ग्राम चीनी जो अभी हमने माप कर रखी है। दो चम्मच के जितना पानी, मैंने बस इतना पानी डाला है कि चीनी पानी से भीग जाए। पैन में एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। ये जो हमने दो चम्मच पानी डाला है ये मदद करेगा चीनी को पिघलने में। गैस मीडियम फ्लेम पर है, चीनी भी पिघल चुकी है। चम्मच से इसे मिक्स कर लेंगे। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि इसका टेक्सचर कुछ इस तरह का हो जाएगा। पैन में आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें झाग नज़र आएगा। इसे मिक्स करते हुए इसी तरह पकाते रहिए। अब गैस को मैंने बिल्कुल धीमा कर दिया है। एक मिनट पकाने के बाद इसमें डालें एक टीस्पून देसी घी। वापस से इसे मिक्स कर लेंगे। जब घी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो गैस को बंद कर दें।
अब भले ही हमने गैस बंद कर दिया है, लेकिन इसे मिक्स करना बंद नहीं करेंगे। लगातार चम्मच चलाते रहिए। पैन को मैंने गैस से भी हटा दिया है। इस टाइम भी लगातार चम्मच चलाते रहिए। थोड़ी ही देर में ये अपना टेक्सचर चेंज कर लेगा। पहले तो ये लिक्विड था, अब ये सफ़ेद कलर का होने लगा है। दो मिनट के बाद ये मिक्सचर एक साथ आ चुका है, पूरा बनकर तैयार है। इसमें शक्कर के बड़े-बड़े टुकड़े दिखाई दे रहे हैं। या तो आप इसे चम्मच से दबा दबा कर स्मूथ कर लीजिए, ऐसा करने में थोड़ी मेहनत लगती है, तो एक शॉर्टकट है, मिक्सर जार में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। वैसे तो मैंने चम्मच से दबाकर इसका फाइन पाउडर तैयार कर लिया है, लेकिन फिर भी और ज़्यादा फाइन पाउडर करना है तो इसे दो तीन बार पल्स कर लेंगे, यानी कि इसे पीसेंगे नहीं, केवल पल्स देना है। पल्स देना यानी कि मिक्सर चलाइए, एक सेकंड के बाद बंद कर दीजिए, फिर से मिक्सर चलाइए, एक सेकंड के बाद बंद कर दीजिए। ऐसा हमें तीन से चार बार करना है तो इस तरह का फाइन पाउडर तैयार हो जाएगा। एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे तो ये पूरा यानी कि तगार बनकर तैयार है। अगर आप चीनी को डायरेक्टली पीस कर डालेंगे तो यकीन मानिए वो टेस्ट नहीं आएगा, तो इस तरह पूरा बनाकर डालिए। mathura ke pede अगर किसी चीज़ के लिए फेमस हैं तो वो है टेस्ट। जो स्टेप्स मैंने बताए हैं अगर आप उन्हें फॉलो करते हैं तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाएगा। अब प्लेट को हटाकर देखते हैं, क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म थी तो प्लेट पर नमी साफ नज़र आ रही है। मावा का कलर देखिए, पहले ये सफ़ेद था और अब इसमें कलर आ चुका है। और आगे के स्टेप्स जो हम फॉलो करने वाले हैं उन्हें फॉलो करने से इसमें और भी ज़्यादा कलर बढ़ेगा। ये देखिए, इसी चम्मच से मिक्स करते हुए हमने मावा बनाया था, तो इस चम्मच पर जो मावा लगा हुआ है वो सफ़ेद कलर का है और कढ़ाई में जो मावा है आप उसका कलर देखिए, कलर में काफ़ी अंतर आ चुका है। अब मैंने लिया है लोहे का तवा, क्योंकि हलवाई जब बनाते हैं तो लोहे की कढ़ाई में बनाते हैं और लोहे की कढ़ाई में बनाने के कारण फ्लेवर में काफ़ी अंतर आ जाता है, इसीलिए मैंने भी फ्लेवर को बढ़ाने के लिए लोहे का यूज़ किया है। अगर आपके पास लोहे की बड़ी साइज़ की कढ़ाई है तो शुरू से जब हमने मावा बनाना स्टार्ट किया था दूध डालने के बाद, तो आप एल्यूमिनियम की जगह पर उसे लोहे की कढ़ाई में ही पकाइए। ऐसा करने से और भी अच्छा टेस्ट आता है। इसमें डालें तीन चम्मच चीनी। खाने के लिए जो चम्मच यूज़ की जाती है मैंने वही ली है। हमने जो सौ ग्राम चीनी का पूरा बनाकर रखा है वो अलग है। यहाँ पर अलग से तीन चम्मच दानेदार चीनी लेना है। गैस को लो टू मीडियम रखिए।
अब चीनी को पिघलने दें। किनारे से चीनी पिघलना शुरू हो चुकी है। थोड़ी ही देर में जो बची हुई चीनी है वो भी पिघल जाएगी। जैसे ही चीनी पिघल जाए तो गैस को बिल्कुल धीमा कर दें। धीमी आंच पर हिलाते हुए इसे कलर देंगे। हल्का सुनहरा रंग चीनी पर आ चुका है। बस इससे ज़्यादा कलर ना करें, वरना चीनी जल सकती है। तो इस स्टेप को ध्यान से करिएगा। चीनी में केवल कलर करना है, उसे जलाना नहीं है। ध्यान रखिए, किसी भी कंडीशन में चीनी जलनी नहीं चाहिए। अगर चीनी जली तो सारा फ्लेवर ख़राब हो जाएगा। एक तरह से देखा जाए तो ये हमने चीनी का कैरेमल बना लिया है। जो मावा बनाकर रखा हुआ है वो डाल देंगे। पहले थोड़ा सा मावा डालकर चीनी के साथ मिक्स कर लीजिए। जब ये मिक्स हो जाए तो जो बचा हुआ मावा है उसे भी मिला लेंगे। जब मावा को कैरेमल के साथ मिक्स किया तो कुछ मिनट के लिए मैंने पैन को गैस पर से हटा दिया था और अब वापस पैन को गैस पर रख दिया है। गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखिए। आप देखेंगे कि कैरेमल जैसे जैसे मावा के साथ मिक्स होता जाएगा तो इसका कलर और भी ज़्यादा चेंज होगा, कलर और भी ज़्यादा डार्क होता जाएगा। कैरमल मिलाने के कारण इसमें केवल कलर ही नहीं बल्कि टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। आप जब बनाकर देखेंगे तो टेस्ट को फील कर पाएंगे। एक टेबलस्पून घी डालकर मिला लेंगे। घी जब मिक्स हो जाए तो गैस को बंद कर दीजिए। इसे ढककर रखिए 20 से 25 मिनट के लिए। लगातार ढककर नहीं रखना है, बीच में खोलकर इसे एक से दो बार मिक्स कर लीजिएगा, वरना ये नीचे से जल सकता है। मैं आपको आधे घंटे के बाद खोलकर दिखा रही हूँ। इस टाइम पे मावा का कलर एकदम mathura ke pede में जो कलर होता है वैसा हो चुका है। चलिए इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। नीचे की साइड से तो इसमें और भी ज़्यादा कलर है। प्लेट में फैला देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। इसमें डालिए इलायची पाउडर जो हमने स्टार्टिंग में बनाया था। बोल में जो बूरा बनाकर रखा है उसे भी मिक्स कर लेंगे। दो चम्मच के जितना बूरा बचा लिया है, इसे बाद में यूज़ करने वाले हैं। इलायची, मावा, बूरा इन्हें आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस बात का ध्यान रखिए कि जब मावा ठंडा हो जाए तभी इसमें बूरा डालें। अगर गर्म मावा के साथ पूरा मिक्स कर दिया जाए तो मिक्सचर ढीला हो जाता है।
अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए कि आपको मिक्सचर ढीला लगे, पेड़े को शेप देने में प्रॉब्लम आए, तो एक घंटे के लिए मिक्सचर को फ्रिज में रख दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तब इसके पेड़े बना सकते हैं। लेकिन मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी क्योंकि मावा अच्छे से ठंडा हो चुका था। उसके बाद ही मैंने इसमें बूरा मिलाया है। तैयार मिक्सचर से मीडियम साइज़ के पेड़े बना लेंगे। शेप आप जैसा देना चाहते हैं वैसा दे सकते हैं। मैंने इन्हें पहले गोल किया, फिर बीच में थोड़ा दबा दिया है। इसी तरह से सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। पेड़े बना लिए हैं। जो दो चम्मच पूरा हमने बचाया है उसे ऊपर से लगा लें। मथुरा के जो पेड़े होते हैं उनके ऊपर भी बूरा लगा होता है, तो सभी पेड़े को बूरे के साथ कोट कर लेंगे। और साथ ही एक बार फिर से इन्हें हथेली के बीच में रखकर शेप देते जाइए। होममेड mathura ke pede बनकर रेडी है। कलर परफेक्ट है। घर में एक बार ट्राई करके देखिए, टेस्ट तो आपको ज़रूर पसंद आएगा। त्योहार के समय मिठाई के डब्बे में पैक करके इन्हें गिफ्ट भी किया जा सकता है या इन्हें प्रसाद के लिए बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल के साथ बने रहने के लिए सब्सक्राइब करके घंटी को दबाइए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल पाए। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching.